दोस्तों, स्वागत है आप सभी का everything is stock market channel पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि Inox green energy ipo आया हुआ है, जिसकी gmp भी अच्छी चल रही है। तो आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि ये पहले दिन और दूसरे दिन मिला के कितना गुना सब्सक्राइब हुआ है और लास्ट दिन, आज का जो लास्ट दिन है उस दिन हमको इसको ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए और इसकी आज की gmp क्या चल रही है, सारी की सारी चर्चाएँ इस वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। और inox green के ऊपर मैंने एक पहले भी वीडियो बनाई है, वो वीडियो आप जाकर देख लें तो उसमें ये पता चल जाएगा कंपनी क्या काम करती है, कितना पैसा कमाती है, कहाँ से कितना पैसा कमाती है, सारी की सारी चीज़ें उस वीडियो में आपको पता चल जाएंगी। क्योंकि अगर आप ipo में अप्लाई करने वाले हैं तो उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कंपनी काम क्या करती है, कम से कम इतना तो पता होना ही चाहिए। और ये भी पता होना चाहिए कि कंपनी कितना पैसा कमाती है। तो वो वाले वीडियो ज़रूर देखें, उसके बाद ये वीडियो देखें, तभी जाकर ipo में अप्लाई करना है कि नहीं करना है उस बात का डिसीज़न लें। मेरे हिसाब से तो यही सही रहेगा। अब Inox green energy का जो ipo है वो 11 तारीख से चालू हुआ था और आज 15 तारीख है, आज 15 नवंबर की डेट है। आज ये शाम 5 बजे ख़त्म हो जाएगा। शाम 5 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो प्राइस है वो पैंसठ ही मान के चलिए आप, इकसठ पे तो बहुत कम ही लोगों को मिलेगा। इकसठ से पैंसठ का जो प्राइस बैंड रखा गया है उसमें पैंसठ ही पे मिलेगा। 10 की फेस वैल्यू 740 करोड़ का ipo है। इसमें मेन है 230 इसके शेयर लोट हैं, 230 इसके शेयर आपको कम से कम लेने पड़ेंगे। अब ये पहले दिन और दूसरे दिन कुछ खास सब्सक्राइब तो नहीं हुआ है। जैसे पहले दिन क्यू आई बी ने 0.47 किया खरीदारी और दूसरे दिन भी इतना ही किया। एन आई आईज़ ने पहले दिन 0.05 गुना सब्सक्राइब किया और दूसरे दिन थोड़ा सा बढ़ाकर 0.23। रिटेल वालों ने थोड़ा पहले दिन भी दम दिखाया, दूसरे दिन भी 2.93 खरीदारी की। तो पहले दिन टोटल 0.46 गुना ये सब्सक्राइब हुआ और दूसरे दिन 0.85 गुना ये सब्सक्राइब हुआ। तो एक तरीके से देखा जाए तो इसकी gmp में कोई खासी उछाल नहीं है। यहाँ पर मैंने लॉन्ग टर्म के लिए आपको ये मना किया था पहले भी, अगर वो वाली वीडियो देखेंगे, और आज भी मैं बोल रहा हूँ कि लॉन्ग टर्म के लिए हम इस कंपनी में अभी नहीं जाने वाले हैं, क्योंकि कंपनी के थोड़े रेवेन्यू वगैरह जो पैसा कमाती है और इनके ऊपर कर्जा वगैरह वो थोड़ी बैलेंस शीट इनकी सही नहीं है। बाकी आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो लिस्टिंग गेन के लिए हमको लास्ट में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए उसमें हम आज देख लेते हैं। तो अगर यहाँ पर देखेंगे तो इसकी gmp चल रही है 8 की। आज 14 नवंबर, आज 15 तारीख है और 14 नवंबर की 8 की gmp है, तो लगभग 8 की gmp इसकी चल रही है। 230 शेयर का लोट है, अगर आठ की gmp से इंटू किया जाए तो 1840 लगभग उन्नीस सौ रुपये के आसपास आपको लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकता है। मतलब 1900 से 100-200 कम भी हो सकता है, 100-200 ज़्यादा भी हो सकता है। तो दोस्तों इसमें फाइनली मैं लिस्टिंग गेन के लिए एक लोट अप्लाई करने वाला हूँ। मैं खुद की अपनी पर्सनल राय बता रहा हूँ, आपका पैसा आपकी मर्जी है, आपको अप्लाई करना है कि नहीं वो आप देख सकते हैं। मैं इसमें एक लोट लिस्टिंग गेन के लिए जाने वाला हूँ और जैसे ही ये लिस्ट होगा ipo मैं उसको फिर बेच के निकल जाऊँगा, फिर आगे की आगे सोचेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आइनॉक्स के बारे में थी। बाकी बीकाजी, आर्केन केमिकल, काइनोस जो भी ipo आए हुए हैं उनकी वीडियो लगातार चैनल पर देखते रहें। धन्यवाद।